आपको अपने इस चैनल पर स्वागत है तेके नीट यूजी की कॉंसलिंग चल रही है जहां रांटू की कॉंसलिंग अल्रेडी यूजी की कॉंसलिंग चल रही है साथ साथ पीजी की कॉंसलिंग चल रही है वहाँ सुप्रीम कोड के तरफ से ये अपडेट आया या आज फैस पूरी तरह से डिटेल जानेंगा आखिर क्या बात है क्यों डेट एक्स्टेंट किया गया इन सभी बातों को यहां पर इस वीडियों में जानेंगे इस बढ़े रही है अगर चैनल पर पहले बारा है तो चैनल जरू सबस्काइब करें रखेंगा देखे तमिलांडू extends date the registration for admit candidate MBBS BDS round 1 जी हाँ MBBS के और BDS के round 1 के लिए तमिलांडू ने अपनी date sheet को आगे बढ़ा दिया date को registration date को extend कर दिया गया है और पूरी तरह से इसकी official website से मैं आपको नूटिस के माद्यम से भी दिखाऊंगा लेकिन यहां पर आप देख लेजिए कि round 1 का registration का जो date है वो का 11 नूवंबर तक यहां पर एक लिए समझेगा नूटिस में कंडेट का आगे ज्वायन MBBS बीडिया कोर्स 2022 सेशन as willing to resign from the seat round 1 counseling has been extend 12 11 2022 यानि 12 नूवंबर 2022 तक आपका डेट को बढ़हा दिया गया है इस नूटिस में साफ साफ यह कहा गया है यहां पर आप देख लेजा urgent attention to the candidates and the college ठीक है यह notice को 31 October 2022 के reference में नूटिस है और इस नूटिस में साफ साफ यह कहा गया है कि reference above notice is treated in the informed that the candidate who have joined MBBS BDS course 2023 session and willing the resigns या resigned round 1 के लिए आपका date को extend कर दिया गया है 12 नूवंबर 2022 तक यह official notice है जिससे आप अच्छी तरह से जान सकते हैं वीडियो को लाइक एंसर की जाए फिर मिलता है नेक्स्ट वीडियो में जाए हिन जाए भारत